है फ्रेंड्स वेलकम टू आल आज हम देखेंगे कोल्ब का learning styles इसके पहले हमने देखा था learning cycle और आज हम देखेंगे learning style और इन दोनों में क्या relationship है दोनों का दोनों से मिला के diagram जो तयार किया है वह हम आज देखेंगे तो फ्रेंड ये रहा वो डाग्राम तो जो चार उसने लर्निंग साइकल बताय थे उसी से उसने चार लर्निंग स्टाइल भी निकाले चार लर्निंग जो साइकल होते हैं तो उसी से मतलब इफेक्टिट जो परसन होते हैं तो वही learning style वो जो बच्चे अपनाते हैं जो परसन अपनाता है तो उसी का relation इसमें उसने गोल्ब ने बताया है तो दूसरा cycle क्या था उसका? reflective observation means watch देखना उस पर observe करना जो उसने पहले काम किया हुआ है जो feel उसने किया था उस पर reflect करना उस पर watch करना उस पर चिंतन करना वो चीजे होते हैं watch थर्ड है आपका third cycle क्या है? abstract conceptualization means thinking उस पर विचार करना जो उसने reflect किया जो concept उसने सोचा तो उस पर विचार करना thinking करना कि हाँ इस पर सही अब मैं जाओंगा एक्जाम देने तो जैसा मैंने सोचा है जो वैसा मैं करूंगा यह चीज और fourth active experimentation तो यहाँ पर उसने जो सोचा है वो यहाँ पर उसने कर दिया active experiment means doing करना तो यह रहा cycle पूरा cycle यह रहा अब इसी से चार learning style निकल के आता है according to kolb तो पहला क्या है learning style divergers means feeling and watching दो चीज से निकल के आता है दो learning cycle से एक learning style निकल के आता है divergers अबी सिर्फ हम ये समझेंगे की कौन सा इससे निकल कियाता है बात में हम एक एक करके सबके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे कि divergence means क्या होता है assimilator means क्या होता है convergence means क्या होता है और accommodator means क्या होता है यह हम बुक से अच्छे से detail पढ़ेंगे ताकि exam की point of view से अच्छे से हम उसे पढ़ सके अभी सिर्फ पढ़ लेते हैं कि कौन से दो चीजों से कौन सा learning style आया है कौन से learning cycle से, तो पहले से इस से concrete experience से और reflective observation से क्या आया है divergers so divergers means feeling and watching feeling concrete experience से और watching reflective observation से, ओके next है assimilator, assimilator means क्या watching and thinking thinking, ऐसे जो person watch करे, कुछ चीज देखे और उस पर सोचे मनन करे, तो यह किस से आया है आपका, reflective observation से और abstract conceptualization से, तो watching और thinking यहां से, ओके और next point है आपका, abstract conceptualization से और active experimentation से आया है third learning style convergers, तो means doing and thinking यहां पर doing, इसका और thinking, doing, इसका active experimentation का और thinking convergers का, ओके, और last में आपका fourth है, अकॉमोडेटर्स, अकॉमोडेटर्स किस से आया है? active experimentation से doing and feeling, तो concrete experience से इन दोनों से मिलके आपको समझने आजाएगा, इसके बाद हम एक एक करके, इन चारो को पढ़ेंगे people are able to look and think from different perspectives, तो यह परसन कैसे होते हैं, यह लोग कैसे होते हैं, बच्चे, कि यह लोग different, different, मतलब कि अलग-अलग दृष्टिकोंड से वो देखने में और सोचने में, मतलब सक्षम होते हैं, अबल होते हैं, they are sensitive, वो sensitive भी होते हैं, क्योंकि उनके feeling है, feeling है emotions है उनके अंदर, तो इसलिए वो sensitive भी होते हैं, they prefer to watch rather than do, tending to gather information and use imagination to solve problems, तो यह क्या पसंद करते हैं, सिर्फ watch करना किसी भी चीच को, okay, मतलब कि वो किसी चीच को उनका वही काम है, diverging means, अलग-अलग ज्यादा से ज्यादा वो सोचना, okay, ज्यादा-ज्यादा सोचने की शक्ति उनमें रहती है, तो वो करने की बजाए, देखने में, मतलब feel करने मे और अपनी imagination के तो और problem को solve करते हैं, call this style diverging, तो call ने इसे क्या बोला है, diverging means, अलग-अलग ज्यादा सोचने की शक्ति है उसके पास, तो क्या है divergers है, because these people perform better in situations that require idea generations, for example brainstorming, तो ये लोग कैसे होते हैं, कि वो किसी भी situation में जादा से ज़यदा सोचने के शक्ति रखते हैं, इनमें brainstorming होते हैं, मतलब सोचने के शक्ति की बोला होती है, okay, किसी भी situation में وہ अच्छी तरीकिती से सोचके उसका इसका, मतलब अपनी सोचने के शक्ति को बढ़ा सकते हैं, generate परेट कर सकते हैं People with a diverging learning style have broad culture and interesting and like to gather information तो यह क्या करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा information को gather करते हैं Cultural Interests Cultural Interests उन्हें स्वान्सक्रितीं की इंट्रेस्ट उसमें बहुत होता है तो उसके बारे में बहुत सारी जानकारी भी रखने जैसे कि historian होते हैं ज्यादा तर ऐसे बच्चे कैसे थे historian उन्हें हिस्ट्री में ज्यादा पसंद रहेगा इस सारी चीज़ें इनको ज्यादा इंट्रेस्ट आएगा लग-लग culture में ये आर्ट्स में बहुत स्टॉंग होते हैं इनका आर्ट्स ज्यादा अच्छ होता है जैसे कि ये आर्ट्स मिन्स किसी भी फिल्ड में पैंटिंग राइटिंग वह कभी भी बन सकता है, एक रायटर अःक्षा बन अपैंटर अजया होने स्विकल में सोचनी की शक्टी होता सुचनी की शक्टी होती है तो यह इस फिल्ड में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं तो ऐसे लोग क्या करते हैं कि ग्रूप मेरे काम ज़्यादा पसंद करते हैं और अपने परसनल फीड़ बैक को मतलब ओपन माइन्ट से सुनते हैं और उसे रिशीव करते हैं और नेकस्ट रहता है Всемilating यह किसी चीज़ को आतमसाथ कर लेना Watching and Thinking देखना किसी चीज़ को और उसके बारे में सोचना गरे किसी चीज़ को देखताना कि ईसे लोग क्या करते हैं कि किसी चीज़ को देख लग और इस प्हसंद में miss गर्ति करते हैं the assimilating learning preferences is for a concise logical approach इनमें क्या होता है concise और logical approach होता है ठीक है ये logically ज्यादा सोचते है ideas and concepts are more important than the people तो ये इनके जो ideas होते है इनहें बहुत ज्यादा important लगता है बाकी लोगों से मतलब कि इनहें जो ideas पसंद आता है जिस ideas में खोये रहते हैं तो वो उनके लिए ज्यादा important रहता है rather than people, okay these people require good clear explanation rather than practical opportunity तो इनको क्या पसंद होता है कि इनहें अच्छे से मतलब जिदम clear explanation इनहें ज्यादा अच्छा लगता है rather than practical opportunity इनहें practical करने के बज़ाए इनहें theories में ज्यादा उन्हें अच्छा लगता है जैसे कि economist होते हैं mathematics होते हैं उस type के they excel at understanding wide ranking information and organizing it a clear logical format तो इनकी जो understanding होती है वो काफी wide होती है उनके पास काफी information के साथ वो कोई भी काम करते हैं उनका क्या होता है कि जो उनका वो एक लॉजिकली उनका जो format होता है वो clear होता है people within assimilating learning styles are less focused on people and more interested in ideas and abstract concepts ऐसे लोग क्या होता है इस तरकी कि जो learning styles इनकी होती है वे कैसे लोग होता है कि वो लोगों पे कम ध्यान देते हैं इतना लोगों पे ध्यान नहीं देते भीड़ भार में रहना पसंद नहीं करते उन्हें क्या पसंद होता है आइडियाज नए नए आइडियाज और abstract concepts मतलब कि logical thinking वो उनका thinking watching यह है यहां पे watching and thinking तो ऐसे लोग क्या होते हैं और watch करते हैं और abstract हैं वो अपने ही एक भावनाओं में एक thinking में रहते हैं People with this style are more attracted to logically sound than approaches based on practical value तो ऐसे लोग क्या करते हैं logically उन्हें ज्यादा पसंद आता है उन्हें ज्यादा attract होते है logically sound की तरफ और मतलब की ऐसे लोगों को practical उतना काम करना पसंद नहीं होता है जितना की logically third है converging doing and thinking People with a converging learning style can solve problems and use their learning to find solution to practical uses यह क्या करते हैं doing and thinking सोचना और करना यह कैसे होते हैं इनका learning style कैसा होता है कि यह जो यह अपने problem को कैसे solve करते हैं मतलब कि यह अपने practically मतलब यह practically करते हैं और कोई भी अपना problem practically जो भी रहता है उसे solve करते हैं practically issues से okay they prefer technical tasks and are less concerned with people and interpersonal aspects ऐसे लोग technical कारी करते हैं मतलब तक्निकी कारी करते हैं और लोगों और पारस्पिक लोगों के साथ कम संबंद रखते हैं बाकी लोगों से मतलब भी भार भी इन्हें भी ज्यादा पसंद नहीं होती है okay people with a converging learning style are best at finding practical uses for ideas and theories तो ऐसे लोग अपनी idea के लिए okay अपनी theories के लिए practically कुछ भी चीज यूज करते हैं इन्हें best तरीका क्या लगता है practically करना they can solve problems and make decisions by finding solutions to questions and problems इनके मन में कई सरे सवाल जवाब चलते रहते हैं तो यह अपने problems को कैसे solve करते हैं question answer से practically करके मतलब सोच के फिर करना पहले सोचेंगे किसी भी चीज पर बार बार फिर उस पर decision लेंगे ऐसे ही नहीं लेंगे people with a converging learning style are more attracted to technical tasks and problems than social or interpersonal issues तो ऐसे लोगों को ना जो अपना interpersonal issues उन्हें अपने problems से ज़्यादा वो दूसरों के मतलब समाज के problem पे वो ज़्यादा ध्यान देता हैं ज्यादा उन्हें attract करते से चीजें और टेकनिकल टास्क करना उन्हें पसंदाना जैसे कि engineers होते हैं तो इसमें इन में कैसी अगताय होते हैं इन में technologies की मतलब तकनिकी और specialist की इस बीचीज में specialist हो सकते हैं किसी भी फिल्ड में इस टाइप के फिल्ड में जो doing and thinking type के काम करते हो इन्हें प्रैक्टिकली काम करना पसंद और टेक्निकली नहीं काम करना पसंद और प्रैक्टिकली आप्लिकेशन के लोग होते हैं उन्हें निव आइडियाज पे एक्स्परिमेंट करना पसंद होता है और कोई भी काम करना हो तो उन्हें मतलब practically करना पसंद होता है practically काम पर वो apply करते हैं मतलब application practically application करते हैं वो theoretical theoretical नहीं और नहीं सिर्फ logically ओके next है accommodating means यह लोग मिलनसार टाइप की होते हैं किसी भी मतलब की समायोजन होता है इनके अंदर तो यह क्या करते हैं doing and feeling किसी भी चीज़ करते हैं फिर उसे काम करते हैं किसी भी ओके the accommodating learning style relies on intuition rather than logic तो यह लोग कैसे यह style कैसे होती है कि यह तेरे logic लोग से ज्यादा मतलब सोचने से ज्यादा thinking नहीं चैने सोचते नहीं है तो logic लोगवे किस सीज़ेश करते हैं on- continuation & intuition लोगों से मिलने वाली चीजे लोगों से लोगों के दोरह देख यह लोगों के learning देखरके experience लेना है लोगों मोटिवेशन स्टोरी सुन के कुछ लेना मतलब उनसे सीखना ये चीजे होती है लोगों से मतलब की एक दूसरे को देख के कुछ सीखना इस पीपल यूज अधर पीपल से अनालिसिस एंड ट्रिफर टू टेक प्रैक्टिकल एक्सपरेंशियल अप्रोच तो ये लोग क्या करते हैं ये लोग दूसरे को देख के अनालिसिस करते हैं कि सपोस कि उसने अगर ऐसा काम किया तो उसको अच्छा मतलब गुड मार्क मिला या बैड मार्क मिला तो दूसरे को देख के नारेसिस करते हैं, खुद वैसा करते हैं, फिर वो प्रैक्टिकल काम करते हैं, दूसरे को देख के, हम में से बहुत लोग ऐसे होते हैं, जो दूसरों को देख के बहुत को सीखते हैं, या दूसरों को देख के उस कभी-कभी उस रास्ते पर चलते भी ह तो मतलब experiment type का काम क्योंकि देखना मतलब की feel करना और काम करना दूसरे के काम को देखके experiment करना they are attracted to new challenges and experiences तो ऐसे लोग क्या होते हैं कि मतलब की challenges को नएने challenges की तरफ वो attract होते हैं और experience की तरफ को attract होते हैं means उन्हें नए नए challenges को accept करना नएने experience को लेना उन्हें ज़्यादा attract करता है and to carrying out plans और इसे ही वे अपने plans को मतलब अपने plan बनाते हैं people with an accommodating learning style tend to rely on other for information than carry out their own analysis ऐसे लोग क्या करते हैं वो दूसरों पे ज़्यादा वरोसा करते हैं दूसरों के information पे ज़्यादा वरोसा करते हैं उसके बाद वे खुद का analysis करते हैं पहले खुद का देखते हैं फिर अपना practically वो खुद apply करते हैं फिर वो देखते हैं कि हां क्या सही है क्या गलत है this learning style is prevalent and useful in roles requiring action and initiative prevalent means प्रचलित है ज़्यादा तो ऐसे learning style ज़्यादा प्रचलित है ज़्यादा useful है किसी भी कारे को मतलब करना और किसी भी role requiring को मतलब किसी ऐसे एक पहल के लिए और एक रोल के लिए मिस किसी भी role को किसी भी काम में पहल करना ये ज़्यादा सही होता है कि किसी को देख के करना People with an accommodating learning style prefer to work in terms to complete tasks they stay target and actively work in the field trying different ways to achieve an objective तो इस टाइब के learning style like कैसे होता है कि वह अपना जो उन्होंने एक अपने टर्म पे अपने पॉलिशी पर टास्क को complete करना ही होता है ठीक है जो उन्होंने ठान लिया वह करना ही होता है यह risk taker होते हैं और ये क्या होते हैं और इन्हों ने जो अपना target शिट कर लिया उसे actively work करने के लिए उस में काम actively करने के लिए उस फिल्ड में proper काम करने के लिए क्या करते हैं? अलग-अलग अलग तरीकों से कैसे भी करें वो अपने objectives को मतलब achieve कर ही लेते हैं तो यह चार तरीके के रहे आपके लर्निंग, स्टाइल, डाइवार्जिंग, एसिमिलेटिंग, कनवर्जिंग एकॉमोडेटिंग तो यह चारो कहां से आया है आपका यही से मतलब कि जो लर्निंग साइकल है वही से यह चारो निकल के आया है okay so I hope कि आपको समझ में आया हो thank you thank you so much